Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक englishstory पढ़ेंगे। स्टोरी का नाम है The Smelly Lion. तो हम इस स्टोरी का हिंदी अर्थ लगाएंगे। इसके प्रत्येक सेंटेंस में जो कठिन शब्द आए हैं उनका भी हम हिंदी अर्थ देखेंगे और उनका सही उच्चारण लगाना सीखेंगे। प्रत्येक वाक्य में जो भी टेंस आया है उसको भी हम देखते चलेंगे। तो कहानी देखते हैं इसको हम। कहानी का नाम है The Smelly Lion. Smelly means होता है बदबूदार, लॉयन यानी कि शेर। The Smelly Lion यानी कि बदबूदार शेर। Once the king of the jungle the lion fell very ill. Once means एक बार, द किंग यानी कि राजा, ऑफ मीन्स का, द जंगल यानी कि जंगल। तो एक बार जंगल का राजा, द लॉयन यानी कि शेर, fell very ill. Fell ill means होता है बीमार पड़ जाना, वेरी मीन्स बहुत। तो फेल, फेल वेरी इल का मतलब बहुत बीमार पड़ गया। तो एक बार जंगल का राजा शेर बहुत बीमार पड़ गया। He was so ill that a foul smell came out of his body. He means वह, वॉज मीन्स था, सो मीन्स इतना, इल मीन्स बीमार और दैट मीन्स की। तो देखिए सो और बीच में कोई शब्द हो उसके बाद दैट लगा है, तो सो मतलब इतना, दैट मीन्स की, इतना की, और बीच में बीमार है तो हम क्या बोलेंगे, इतना बीमार की। तो he was so ill that, वह इतना बीमार था कि अ फाउल स्मेल, अ मीन्स एक, फाउल स्मेल का मतलब है दुर्गंध, केम आउट ये पास्ट टेंस है, ठीक है ना, ये कम की second form came, came out मतलब बाहर आने, आना, ऑफ हिज बॉडी उसके शरीर से। तो देखिए उसके शरीर से दुर्गंध आने लगी, वह इतना बीमार था कि उसके शरीर से दुर्गंध आने लगी। नेक्स्ट, इसके बाद when the animals heard that their king was ill they went to meet him. When जब, द एनिमल्स जानवरों ने, हर्ड मीन्स सुना, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, क्रिया की सेकंड फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म होती है H E A R hear, second third में डी जुड़ जाता है। इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि हियर की सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म में ई, ई डी नहीं जुड़ता है, केवल डी जुड़ता है। व्हेन द एनिमल्स हर्ड, जब जानवरों ने सुना, दैट मीन्स की देयर किंग उनका, उनका राजा वॉज इल बीमार था। तो जब जानवरों ने सुना कि उनका जो राजा है वो बीमार पड़ गया है, they went to meet him. They means way, went means गए, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, गो की सेकेंड फॉर्म लगी है वेंट, टू मीट मिलने को। ये देखिए ये है इन्फिनेटिव। तो इन्फिनेटिव, इन्फिनेटिव में क्या होता है, हिंदी अर्थ में आता है ना नी ने, टू मीट मतलब मिलना। They went to meet वे मिलने गए, हिम मतलब उससे, वे उससे मिलने गए।
इसके बाद next, but even a few away from the den they could smell a foul smell. But परंतु, इवन मीन्स होता है भी, अ फ्यू अवे यानी कि कुछ दूरी पर, परंतु कुछ दूरी पर भी, फ्रॉम मीन्स से, द डेन यानी कि माद, माद या गुफा, तो परंतु गुफा से कुछ दूरी पर ही, they could smell, they means way, could means सकते थे, स्मेल यानी कि सूंघना, फाउल स्मेल यानी कि एक दुर्गंध। तो परंतु गुफा से कुछ दूरी पर ही, डेन यानी कि जो माद है जिसमें शेर रहता है उससे कुछ दूरी पर ही वे दुर्गंध सूंघ सकते थे। So they all put their hands on their noses to keep off the smell. So इसलिए, दे मीन्स उन्होंने, ऑल मीन्स सभी, पुट मीन्स रख लिए, हैंड्स, देयर हैंड्स अपने हाथ, इसलिए उन्होंने, उन सभी ने अपने हाथ रख लिए, on their noses, on means पर, देयर मीन्स अपनी, नोजेज मीन्स नाक, इसलिए उन सभी ने अपनी नाक पर अपने हाथ रख लिए। To keep off, keep off का मतलब दूर रखना या बचे रहना, द स्मेल मतलब दुर्गंध से, दुर्गंध से बचे रख रहने के लिए उन्होंने क्या किया, अपनी नाक पर हाथ रख लिए। The lion asked them the reason for it. The lion शेर ने, आस्क्ड मीन्स पूछा, देम मीन्स उनसे, द रीज़न यानी कि कारण, तो शेर ने उनसे कारण पूछा, फॉर इट मतलब इसके लिए, तो शेर ने उनसे इसके लिए कारण पूछा। A deer and a donkey spoke up. A deer, a deer यानी कि एक हिरन, एंड और अ डंकी एक गधा, स्पोक अप बोले, स्पीक फर्स्ट फॉर्म थी speak, S P E A K, ये सेकेंड फॉर्म लगी है S P O K E, third form होती है S P O K E N. Spoke up मतलब बोल पड़ा। तो देखिए एक हिरन और एक गधा बोल पड़ा, वो दोनों क्या बोलते हैं कि आ, हमने जो नाक बंद क्यों कर रखी है, because a foul smell is coming out of your body. Because क्योंकि, अ फाउल स्मेल यानी कि दुर्गंध, इज मीन्स है कमिंग आ रही है, ऑफ योर बॉडी यानी कि तुम्हारे शरीर से। ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का वाक्य है, इसमें सहायक क्रिया लगी है इज, क्रिया की आई एन जी फॉर्म लगती है। हिंदी अर्थ आता है लास्ट में रहा है, रही है, रहे हैं या रहा हूँ। तो वो कहता है कि क्योंकि आपके शरीर से दुर्गंध आ रही है, वो जो डियर है और डंकी दोनों कहते हैं कि आपके शरीर से क्या है, दुर्गंध आ रही है, इसलिए हमने नाक बंद कर रखी है।
The lion felt insulted. The lion शेर ने, फेल्ट इंसल्टेड मतलब होता है, फेल्ट मतलब महसूस किया, इंसल्टेड मतलब अपमानित, शेर ने अपमानित महसूस किया। He lost his temper. He means उसने, लॉस्ट मतलब खो दिया, हिज मीन्स अपना, टेम्पर यानी कि आपा, लॉस्ट हिज टेम्पर का मतलब अपना आपा खो दिया। And killed them, and means और, किल्ड मीन्स मार दिया, देम मीन्स उन्हें। ये पास्ट टेंस है, ठीक है ना, किल्ड, किल की सेकेंड फॉर्म है, मार दिया। पास्ट टेंस जो होता है Hindi अर्थ होता है आ ई ए, किल्ड मतलब मार दिया, जैसे आ की आवाज़ आ रही है, देम मीन्स उन्हें। और ये लूज मीन्स खोना, फर्स्ट फॉर्म होती है एल ओ एस ई, ये सेकंड फॉर्म है लॉस्ट मतलब खो दिया, लॉस्ट हिज टेम्पर अपना आपा खो दिया और उन्हें मार दिया। All the animals ran away to save their lives. All the animals मतलब सभी जानवर, रैन अवे मीन्स दौड़े, टू सेव बचाने को, देयर लाइव्स अपना जीवन। देखिए फर्स्ट फॉर्म थी life, L I F E, F E हट करके लाइफ का बहुवचन हो गया लाइव्स, जीवन। तो सभी जानवर अपने जीवन बचाने के लिए भागे। One day a clever donkey came to meet the lion. तो वन डे एक दिन, आ मीन्स एक, क्लेवर मंकी यानी कि चतुर मंकी यानी कि बंदर, केम मीन्स आया, कम की सेकंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस है ये, टू मीट मिलने, the lion शेर से। तो एक दिन एक चतुर मंकी शेर से मिलने के लिए आया, एक चतुर बंदर शेर से मिलने के लिए आया। The lion asked him whether a foul smell is coming out of his body. The lion शेर ने, आस्क्ड मीन्स पूछा, हिम मीन्स उससे, शेर ने उससे पूछा, वेदर मीन्स की, शेर ने उससे पूछा कि अ फाउल स्मेल यानी कि दुर्गंध, इज कमिंग आ रही है, आउट आउट ऑफ मतलब बाहर, हिज बॉडी उसके शरीर से। उसने पूछा कि क्या उसके शरीर से बाहर दुर्गंध आ रही है। तब देखिए मंकी क्या जवाब देता है। The monkey had seen the dead bodies of the deer and the donkey. The monkey यानी कि बंदर, हैड मीन्स चुका था, पास्ट परफेक्ट टेंस है ये, चुका था, चुकी थी, चुके थे। Hindi वाक्य के अंत में ये Hindi अर्थ आता है इसका। हैड सीन मतलब देख चुका था या देख लिया था, ये भी बोल सकते हैं। तो बंदर ने देख लिया था, द डेड बॉडीज़ मतलब मृत शरीर, डेड मतलब मृत या मरे हुए, बॉडीज़ मतलब शरीर, किसके, ऑफ मीन्स काकी के, द डियर हिरन एंड द डंकी और गधा। तो बंदर ने हिरन और गधे के मृत शरीरों को देख लिया था। So he said, so means इसलिए, ही मीन्स उसने, सैड मीन्स कहा, इसलिए उसने कहा, योर मजेस्टी मतलब महाराज, आई मीन्स मैं, कांट, कैन नॉट का शॉर्ट फॉर्म है, कांट स्मेल मतलब स्मेल मीन्स सूंघना, आई कांट स्मेल मतलब मैं सूंघ नहीं सकता हूँ, बिकॉज क्योंकि, माई नोज़ मेरी नाक, इज मीन्स है, क्लोज्ड मतलब बंद, ड्यू टू मतलब के कारण, कोल्ड मतलब सर्दी या जुकाम। तो वो कहता है कि महाराज मैं सूंघ नहीं सकता हूँ क्योंकि जुकाम के कारण मेरी नाक बंद है। And the monkey ran away to save his life. And और द मंकी बंदर, रेन अवे मतलब भाग गया, रन अवे फर्स्ट फॉर्म होती है रन अवे, ये सेकेंड फॉर्म है पास्ट इंडेफिनिट टेंस, भाग गया, टू सेव मतलब बचाने को, हिज लाइफ अपना जीवन, और बंदर अपना जीवन बचाने के लिए भाग गया। He was clever enough, he means वह, वॉज मीन्स था, क्लेवर मतलब चतुर, एनफ मीन्स काफ़ी या बहुत ज़्यादा, वह बहुत ज़्यादा चतुर था। ये एनफ देखिए ये होता है एडवर्ब, ये जिसकी विशेषता बताता है उसी के पीछे आता है, ठीक है ना। एनफ क्लेवर नहीं आएगा, एनफ ये बाद में आता है। And knew that one should speak according to the situation. And means और न्यू मतलब जानता था, नो की सेकेंड फॉर्म में न्यू मतलब जानता था, दैट मीन्स की वन मतलब कोई व्यक्ति को, कोई वन मतलब कोई व्यक्ति को, ठीक है ना, वन माने कोई व्यक्ति भी होता है, शुड मीन्स चाहिए, स्पीक मीन्स बोलना, वन शुड स्पीक मतलब किसी व्यक्ति को बोलना चाहिए, अकॉर्डिंग टू मीन्स के अनुसार, द सिचुएशन मीन्स परिस्थिति या समय, ठीक है ना। तो जो बंदर था ही वॉज क्लेवर एनफ, वह बहुत ज़्यादा चतुर था, एंड न्यू दैट वो जानता था कि किसी भी व्यक्ति को जो सिचुएशन होती है, परिस्थिति होती है, उसी के अनुसार बोलना चाहिए। तो इस तरीके से स्टोरी कंप्लीट होती है। इसी तरह की और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।